जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel sociology classes पर। आज आप सब लोगों के लिए दो न्यूज है। पहला मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग से संबंधित है, जिसमें मध्य प्रदेश के द्वारा जो भी विज्ञप्ति 2022 में दी गई थी असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, उसके लिए ऑनलाइन आवेदन की वेबसाइट जो है पुनः प्रारंभ की गई है, जो आप मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के वेबसाइट पे जाकर उसको कर सकते हैं। इसकी डेट के लिए आपकी ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया जो प्रारंभ है वह उनतीस बारह दो हज़ार तेईस से प्रारंभ है और अंतिम तिथि बारह एक दो हज़ार चौबीस तक निर्धारित की गई है। त्रुटि सुधार के लिए भी दो दिन आपको एक्स्ट्रा दिए जाएंगे, जिसमें चौदह एक दो हज़ार चौबीस तक आपको फॉर्म कंप्लीट करना है। इसके लिए आपकी योग्यता जो है नेट होनी चाहिए या नेट के साथ आप पीएचडी, पीएचडी वाले जिनका पीएचडी कंप्लीट हो चुका है वह भी फॉर्म भर सकते हैं। जिनका पीएचडी नहीं है केवल नेट है वो भी भर सकते हैं। जिनका केवल पीएचडी है वह भी इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। दूसरी न्यूज़ यह है कि Rajasthan RPSC assistant professor exam या सहायक प्राचार्य की जो भी परीक्षाएं होने वाली थी सात जनवरी को, वो सात जनवरी को होंगी। काहे क्योंकि कुछ लोगों जो है कह रहे थे कि एग्ज़ाम जो है पोस्टपोन्ड होगा, तो ऐसा कोई बात नहीं है। एग्ज़ाम अपने निर्धारित समय सात दिसंबर सॉरी सात जनवरी को ही होगा। और जयपुर के जयपुर, उदयपुर जैसे जो भी <clears throat> अजमेर जैसे जो भी उनके मुख्यालय हैं आरपीएससी के, वहाँ पर ये एग्ज़ाम कराए जाएंगे। तो यह न्यूज़ थी। इनके अलावा आज हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं सोशियोलॉजी और मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग की जो भी सिलेबस हैं उसके लिए भी हम आगे चर्चा करेंगे। परीक्षा का जो मध्य प्रदेश सहायक अध्यापक परीक्षा जो है असिस्टेंट प्रोफेसर की एग्ज़ाम, उसका पैटर्न आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिल जाएगा कि दो प्रश्न पत्र होना है, जिसमें से प्रथम प्रश्न पत्र में आपके पचास क्वेश्चन करवाए जाएंगे, जिसका पूर्णांक आपको दो सौ दिया जाएगा, अर्थात प्रत्येक प्रश्न के लिए चार अंक निर्धारित किए गए हैं। समय की अवधि एक घंटा रहेगी। और द्वितीय प्रश्न पत्र जो है विषय संबंधित, यहाँ पे आपको डेढ़ सौ प्रश्न दिए जाएंगे, जिसका जो है छः सौ अंक रहेगा और इसके लिए समय आपको तीन घंटे निर्धारित किए गए हैं।
तो यहाँ पे आपके जो टोटल नंबर हैं वह 800 और साक्षात्कार जो इंटरव्यू होगा वह 100 नंबर का होगा। तो टोटल कुल 900 नंबर का जो है प्रश्न पत्र होना है। इसका आयोजन जो है दो सत्रों में होगा, ये तो हम पहले ही बता चुके हैं। और रही बात माइनस मार्किंग की, तो इसमें माइनस मार्किंग होगा। एक प्रश्न अर्थात एक बटे तीन इस पे माइनस मार्किंग होना है। और विशेष की दोनों प्रश्न पत्र में आपको चालीस फीसदी अंक प्राप्त करना अनिवार्य है और कैटेगरी के लिए इसमें थोड़ा सा छूट भी दिया गया है। उसके बाद बाकी सब वही रहेंगी प्रक्रियाएं जो होती हैं कि ऑफलाइन एग्ज़ाम होना है इसको। तो आज हम सिलेबस के विषय में चर्चा करने वाले हैं। तो पाठ्यक्रम क्या रहेगा? तो पाठ्यक्रम में सर्वप्रथम यहाँ पर जो है मध्य प्रदेश का इतिहास एवं संस्कृति एवं साहित्य रहेगी, जिसमें महत्वपूर्ण घटनाएँ और प्रमुख राजवंश, स्वतंत्रता आंदोलन में मध्य प्रदेश का योगदान, मध्य प्रदेश की कला एवं संस्कृतियाँ, मध्य प्रदेश की प्रमुख जनजातियाँ एवं बोलियाँ, इनके अलावा मध्य प्रदेश के प्रमुख त्यौहार, लोक संगीत, लोक कलाएँ, मध्य प्रदेश के प्रमुख साहित्य और उनकी रचनाएँ, मध्य प्रदेश के प्रमुख पर्यटन स्थल और मध्य प्रदेश के प्रमुख व्यक्ति ये रहेंगे। उसके बाद आपका मध्य प्रदेश से का भूगोल पूछा जाएगा, जिनमें वन पर्वत, नदियाँ, पहाड़ियाँ, जलवायु, प्रकृति एवं खनिज संसाधन, परंपरागत और गैर परंपरागत ऊर्जा संसाधन, मध्य प्रदेश की प्रमुख सिंचाई एवं विद्युत परियोजना, ये सब आपके भूगोल के अंतर्गत पूछी जाएंगे। उसके बाद मध्य प्रदेश की राजनीति और अर्थव्यवस्था से सवाल पूछे जाएंगे, जिसमें आपके मध्य प्रदेश की राजनीतिक व्यवस्था, राज्यपाल, मंत्रिमंडल, विधानसभा, पंचायती राज व्यवस्था, मध्य प्रदेश की सामाजिक व्यवस्था, जनगणना या जनन जननांकिकी आकार क्या है मध्य प्रदेश का, आर्थिक विकास, मध्य प्रदेश के प्रमुख उद्योग, कृषि और कृषि आधारित उद्योगों की से Related जो है आपको प्रश्न देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय राष्ट्रीय मध्य प्रदेश की महत्वपूर्ण समसामयिकी अर्थात करंट अफेयर्स से सवाल पूछे जाएंगे। महत्वपूर्ण सामयिकी घटनाएं, प्रदेश के प्रमुख खेल प्रतियोगिता पुरस्कार से जुड़ी प्रश्न पूछे जाएंगे। राज्य की प्रमुख जनजाति कल्याण योजनाओं से संबंधित जो है सवाल पूछे जाएंगे। प्रमुखता करंट अफेयर्स में एक साल के भीतर के जो है करंट अफेयर पूछे जाते हैं। चर्ची चर्चित व्यक्ति एवं स्थान पूछे जा सकते हैं। उसके बाद पांचवा जो इसका यूनिट है पेपर वन का, उसमें सूचना और संचार प्रौद्योगिकी से सवाल पूछे जाएंगे, जिसमें इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर, सूचना और संचार प्रौद्योगिकी, robotics, artificial intelligence, cyber security, e governance, internet और सोशल नेटवर्किंग साइट और ई कॉमर्स साइट से संबंधित जो है सवाल पूछे जा सकते हैं। तो ये तो रहा आपका पेपर वन, अर्थात जो पचास नंबर के क्वेश्चन, पचास प्रश्नों के क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो जिनका नंबर दो सौ होगा और प्रत्येक यूनिट से लगभग दस सवाल पूछे जाएंगे। तो पांच सेक्शन है, पांचों सेक्शन से आपको दस दस सवाल देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद आ जाते हैं पेपर टू, पाठ्यक्रम जो है सोशियोलॉजी हमारा, उसका पाठ्यक्रम क्या है। तो पाठ्यक्रम ज़्यादातर आपका जो पीजी लेवल के जो बुक्स हैं उनसे मिलता जुलता रहेगा। अगर आपके पास इग्नू जैसे संस्थान के मटेरियल हैं तो उनसे ज़्यादा मिलता रहेगा। उसके अलावा जो ugcnet में अगर आपने किया है तैयारी तो आपके पास सारे मटेरियल ऑलरेडी उपलब्ध होंगे। तो समाजशास्त्र की अवधारणाएं, पहला यूनिट क्या है, समाजशास्त्र की अवधारणाएं, जिनमें हमें समाजशास्त्र की प्रकृति, परिभाषा और समाजशास्त्री परिप्रेक्ष्य देखने को मिलेंगे। प्रमुख अवधारणाओं में समुदाय, संस्था, समिति, संस्कृति, मानदंड और मूल्य से जुड़ी अवधारणाएं, सामाजिक संरचना के अंतर्गत परिस्थिति भूमिका, विभिन्न भूमिकाएं, भूमिका पुंज, परिस्थिति पुंज, परिस्थिति क्रम, भूमिका संघर्ष जैसी अवधारणाओं को पढ़ना है। उसके बाद सामाजिक समूह, अर्थ और प्रकार में हमें प्राथमिक और द्वितीयक समूह, औपचारिक एवं अनौपचारिक समूह, अंतः समूह एवं बाह्य समूह और संदर्भ समूह जैसी अवधारणाएं पढ़ना है। इनके अलावा सामाजिक संस्थाओं में हमें इंडियन सामाजिक संस्थाएं जैसे विवाह, परिवार, शिक्षा, अर्थव्यवस्था, राज्य व्यवस्था, धर्म, वर्ण, आश्रम, पुरुषार्थ, ऋण, यज्ञ, संस्कार। तो इस सेक्शन में आपके धर्म, वर्ण, आश्रम, पुरुषार्थ, ऋण, यज्ञ जो है हमें ugcnet के सिलेबस में नहीं देखने को मिलते हैं। तो ये जो है हमारे पीजी लेवल के एग्ज़ाम में जो है भारत की जो ग्रामीण व्यवस्था की बुक एक आती है उसमें देखने को मिलते हैं, या भारतीय सामाजिक व्यवस्था करके एक बुक आती है उसमें भी ये मिल जाएंगे मटेरियल। अगला इकाई है समाजीकरण का। समाजीकरण के संदर्भ में जो भी अवधारणाएं हैं जैसे पुनर्समाजीकरण, प्रत्याशित समाजीकरण, प्रौढ़ समाजीकरण, समाजीकरण के अभिकरण के कौन से कौन से होते हैं, समाजीकरण का सिद्धांत किसने किसने दिया, उसकी बात होगी। उसके बाद सोशल स्ट्रैटिफिकेशन अर्थात सामाजिक स्तरीकरण की बात होती है। तो सामाजिक विभेदीकरण, उच्च क्रम, असमानता, स्तरीकरण के स्वरूप किस प्रकार के होते हैं जिसमें जाति, लिंग, वर्ग, निजाति, सामाजिक स्तरीकरण के सिद्धांत, सामाजिक गतिशीलता आदि से जुड़ी अवधारणाएं और कॉन्सेप्ट जो है पूछे जाएंगे।
उसके बाद सामाजिक परिवर्तन हमें यहाँ देखने को मिलता है। सामाजिक परिवर्तन में अवधारणाएं एवं प्रकार, उद्विकास, प्रसार, प्रगति, क्रांति, रूपांतरण, सामाजिक संरचना में परिवर्तन, सामाजिक संरचना का परिवर्तन, परिवर्तन के सिद्धांत, रेखीय और चक्रीय सिद्धांत, ये सब पूछे जाते हैं। तो ये सब हमारे लगभग आपके नेट के सिलेबस में सभी जो है विद्यमान हैं। उनके अलावा भारतीय समाज की अवधारणात्मक स्वरूप जो है, भारत के लोग, समूह, समुदाय, विविधता में एकता, सांस्कृतिक विविधता, क्षेत्रीय, भाषाई, धार्मिक और नृजातीयता से संबंधित जो भी अध्ययन हुए हैं उनके बारे में पूछा जाएगा। समकालीन मुद्दे जैसे सामाजिक, सांस्कृतिक निर्धनता, जाति व लिंग जो है संबंधी असमानताएं, क्षेत्रीयता, नृवंशीय एवं धार्मिक विमरसता, पारिवारिक विमरसता, घरेलू हिंसा, दहेज, तलाक, अंतःपीढ़ी संघर्ष, ये सभी देखने को मिल जाते हैं सिलेबस में, जो कि आपके नेट के सिलेबस में भी ऑलरेडी इनबिल्ड है। इसके बाद यूनिट थर्ड आता है। यूनिट थर्ड में जो है संरचनात्मक सिद्धांत के अंतर्गत इसमें जो थिंकर दिए गए हैं उसमें एस एफ नाडेल और ब्राउन। प्रकार्यात्मक सिद्धांत के अंतर्गत मैलिनोवस्की, दुर्खीम, पार्सन्स और मर्टन को पढ़ना है। अंतःक्रियावादी सिद्धांत के अंतर्गत सामाजिक क्रिया मैक्स वेबर का, पैरेटो का, प्रतीकात्मक अंतःक्रियावादी सिद्धांत में जी एच मीड और ब्लूमर को हमें पढ़ना है। संघर्ष के सिद्धांत कार्ल मार्क्स, डेहरनडार्फ और कोजर को पढ़ना है। उसके बाद सैद्धांतिक परिप्रेक्ष्य में, तो सैद्धांतिक परिप्रेक्ष्य में जो है भारतीय विधा, भारतीय जो है थिंकर में हमें जी एस घुरिये और लुइस ड्यूमा जो कि भारतीय विधा परिप्रेक्ष्य को अपनाते हैं। संरचनात्मक प्रकार्यवादी में M N Srinivas, S C Dubey हो गए। दलितवादी परिप्रेक्ष्य में भीमराव अंबेडकर तथा मूल्यों के समाजशास्त्र में राधा कमल मुखर्जी। तो यह लगभग हमें सभी जो है नेट के सिलेबस में मिल जाएंगे और नेट के लिए आप पढ़ते हैं तो वही आपको आराम से मिल जाएंगे। उसके बाद पद्धति शास्त्र, तो रिसर्च से संबंधित कुछ क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं यूनिट फोर में, जिसमें शोध का अर्थ एवं प्रकृति, सामाजिक घटना की प्रकृति, वैज्ञानिक घट, सामाजिक घटना की समस्याएं, वस्तुनिष्ठता, व्यक्तिनिष्ठता, तथ्य और मूल्य संबंधित अवधारणाएं। उसके बाद गणनात्मक विधि में सर्वेक्षण, शोध प्रारूप, इसके प्रकार, उपकल्पना, निदर्शन, समंक, संकलनात्मक विधियां, अवलोकन, प्रश्नावली, अनुसूची, साक्षात्कार जैसी अवधारणाएं देखने को मिलती हैं।
क्वालिटेटिव विधियाँ जैसे गुणात्मक विधियों में सहभागी अवलोकन, वैयक्तिक अध्ययन, अंतर्वस्तु विश्लेषण क्या है, मौखिक इतिहास, जीवन इतिहास से संबंधित कॉन्सेप्ट जो है पूछे जाएंगे। सामाजिक शोध में सांख्यिकी है। सांख्यिकी में केंद्रीय प्रवृत्ति के माप जैसे समानांतर मीन, मीडियन, मोड, समानांतर माध्य, माध्यिका, बहुलक, विचलन के माप, सहसंबंध विश्लेषण, सार्थकता का मापन आदि जो है पूछे जाते हैं। उसके बाद समाजमिति, सामाजिक अनुसंधान में कंप्यूटर की उपादेयता और निजातीय लेखन, तो ये सब हमारे नेट के सिलेबस में भी है, तो आराम से पढ़ सकते हैं। उसके बाद आ जाता है प्रकार्यवाद। तो प्रकार्यवाद के संदर्भ में हमें नव प्रकार्यवाद एवं नव मार्क्सवाद के अंतर्गत अलेक्जेंडर को पढ़ना है, जुर्गेन हैबरमास और अल्थ्यूजर। संरचनाकरण और उत्तर आधुनिकतावाद में गिडिंग्स और देरीदा को पढ़ना है। समकालीन मुद्दे में विकासी जनसंख्या, क्षेत्रीय विषमता, मलिन बस्तियां, विस्थापन, सतत विकास के लक्ष्य, नीति आयोग संरचना कार्य को पढ़ना है। विचलन से संबंधित कुछ मुद्दे जैसे अपराध, विचलन और इसके प्रकार, अपराध एवं विचलित व्यवहार, श्वेत बसन अपराध तथा भ्रष्टाचार, अपराध के बदलते परिदृश्य, मादक द्रव्य व्यसन, आत्महत्या के सिद्धांत आदि की जो है इसमें दिया गया है। उसके बाद समसामयिक चर्चा में भारत में परंपरा बनाम आधुनिकता, राष्ट्र निर्माण की समस्याएं, पंथ निरपेक्षता, बाहुलतावाद, राष्ट्रवाद, राष्ट्र निर्माण आदि की जो है चर्चा की है। तो ये सभी हमारे लगभग नेट से सिमिलर ही सिलेबस इसका देखने को मिलता है। यूनिट सिक्स में देखेंगे ग्रामीण समाजशास्त्र से संबंधित जो है इसमें सिद्धांत दिए गए हैं, जिसमें हमें ग्रामीण समाज की अध्ययन पद्धतियाँ, जिसमें ग्रामीण तथा नगरीय अंतर, ग्रामीणवाद, नगरीवाद, कृषक कृषक संबंधी अध्ययन। उसके बाद कृषि संबंधी संस्थाएं जैसे भूस्वामित्व, इसके प्रकार, कृषक अंतर संबंध, उत्पादन के तरीके, जजमानी व्यवस्था, जजमानी अंतर संबंध, कृषि के में वर्ग व्यवस्था, ये सब देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद आ जाता है पंचायती राज व्यवस्था। तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन के पूर्व और पश्चात की जो पंचायती राज व्यवस्था है उसके बारे में, ग्रामीण नेतृत्व एवं गुटबंदी, लोक सशक्तिकरण आदि के संदर्भ में जो है विचार देखने को मिलते हैं। उसके बाद सामाजिक मुद्दे और ग्रामीण विकास की रूप नीतियाँ जैसे बधुआ एवं प्रवासी मजदूर की दरिद्रीकरण और गैर किसानीकरण, कृषक असंतोष एवं कृषक आंदोलनों को भी सिलेबस में रखा गया है। इनके अलावा ग्रामीण विकास और परिवर्तन, तो ग्रामीण विकास एवं परिवर्तन की जो दशाएं हैं, परिवर्तन की प्रक्रिया क्या है, प्रवचन ग्राम से नगर की ओर, ग्राम से ग्राम की ओर की गतिशीलता, सामाजिक आर्थिक आदि की जो है सिलेबस में इंक्लूड किया गया है।
अगला यूनिट है उद्योग और समाज। उद्योग और समाज में समाजशास्त्री परंपरा में औद्योगिक समाज, श्रम विभाजन, नौकरशाही, तार्किकता, उत्पादन संबंध, अतिरिक्त मूल्य और अलगाव जैसी अवधारणाओं को पढ़ना है। तो इसमें आप देख रहे हैं कि मैक्स दुर्खीम, मैक्स वेबर, उत्पादन के संबंध, अतिरिक्त मूल्य और अलगाव मतलब कार्ल मार्क्स, समाजशास्त्री परंपरा में औद्योगिक समाज में इन तीनों थिंकर से Related है। उद्योग एवं समाज में समाज व्यवस्था के रूप में कारखाना, औपचारिक एवं अनौपचारिक संगठन, उद्योग पर सामाजिक संरचना का प्रभाव, समाज पर उद्योग का प्रभाव आदि को पढ़ना है। औद्योगिक संबंध, औद्योगिक संबंध कैसे देखने को मिलते हैं? श्रम के बदलते परिदृश्य, बदलते श्रम प्रबंध संबंध, समझौता, पंच निर्णय, मध्यस्थता, सामूहिक सौदेबाजी, श्रम संघ, प्रबंध में श्रमिकों की भागीदारी, संयुक्त प्रबंध, गुणवत्ता को केंद्र में रख के जो है सिलेबस में दिया गया है। भारत में औद्योगिकरण एवं सामाजिक परिवर्तन में परिवार, शिक्षा एवं स्तरीकरण, औद्योगिकरण का प्रभाव, औद्योगिक समाज में वर्ग तथा वर्ग संघर्ष, औद्योगिकरण की बाधाएँ तथा सीमाएँ आदि को पढ़ना है। उसके बाद वैश्वीकरण की चुनौतियाँ, समाजशास्त्र का भारतीकरण, शिक्षा का निजीकरण, भारत में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की नीति आदि जो है पूछा गया है। उसके बाद यूनिट एट आ जाता है, जिसमें विकास का समाजशास्त्र के बारे में पूछा गया है। तो जो ये टॉपिक देख रहे हैं, जैसे यहाँ पर विकास का समाजशास्त्र दिया है तो उसके बुक आती है, उसको ले लेंगे तो उसमें सब मिल जाएगा। विकास की अवधारणाएँ, आर्थिक वृद्धि, मानवीय विकास, सामाजिक विकास, संपोषक विकास, अधोविकास के सिद्धांत में उदारवादी मैक्स वेबर और गुन्नार मिल्डर को पढ़ना है। विकास के मार्ग, आधुनिकीकरण और वैश्वीकरण को पढ़ना है। सामाजिक संरचना एवं विकास में सामाजिक संरचना की सुविधा, बाधा, विकास, सामाजिक आर्थिक विषमताएँ आदि को पढ़ना है। संस्कृति और विकास में संस्कृति एक सुविधा और बाधा के रूप में किस तरह कार्य करती है, उत्तर आधुनिकता और पश्चिमीकरण की बात की गई है। अगला यूनिट है जनसंख्या एवं समाज। जनसंख्या के वृद्धि सिद्धांत में माल्थसवादी जननांकी परिवर्तन, भारत में जनसंख्या वृद्धि एवं वितरण 1901 से भारत में जनसंख्या वृद्धि और जनसंख्या वृद्धि के कारण एवं प्रभाव। उसके बाद अवधारणाएँ दी हैं, उत्पादकता, मृत्यु दर, रुग्णता एवं प्रवजन, आयु तथा लिंग की संरचना और इसके परिणाम, उत्पादकता के निर्धारक, मृत्यु दर के निर्धारक, शिशु बाल एवं मातृ मृत्यु दर की रुग्णता। उसके बाद जनसंख्या एवं विकास के संदर्भ में विकास के अवरोध और मानव संसाधन के रूप में जनसंख्या किस तरह से कार्य करती है, जनसंख्या को प्रभावित करने वाले सामाजिक सांस्कृतिक कारकों की चर्चा दी हुई है। इसके बाद अगला है जनसंख्या नियंत्रण। तो, तो जनसंख्या नियंत्रण की नीतियाँ, समस्या एवं परिप्रेक्ष्य, जनसंख्या शिक्षा, जनसंख्या नियंत्रण के उपाय आदि को सिलेबस में दिया गया है। आखिरी सिलेबस में मध्य प्रदेश के सामाजिक परिदृश्य की चर्चा की है। तो नेट से यह बिल्कुल अलग है कि क्योंकि नेट में आप लोग जब भी पढ़ते हैं तो किसी स्टेट वगैरह से रिलेटेड कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं रहता, पूरे देश से रहता है। तो यहाँ पर स्पेशल मध्य प्रदेश के सामाजिक परिदृश्य क्या है कि मध्य प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था किस तरह की है, वहाँ पे महिलाओं की भागीदारी की भूमिका, ग्रामीण नेतृत्व और सत्ता का विकेंद्रीकरण, मध्य प्रदेश खास करके भारत में सर्वाधिक जनजातीय संख्या वाला प्रदेश माना जाता है, तो इस कारण से जनजातियाँ यहाँ की महत्वपूर्ण हो जाती हैं। तो यहाँ के जनजातियों के सामाजिक संगठन क्या है, जनजातियों के लिए कौन-कौन से कल्याणकारी स्कीम चलाए जा रहे हैं आदि को भी आपको पढ़ना है। मध्य प्रदेश की जनजातीय संस्कृति वहाँ की क्या है, वहाँ जनजातियों के नृत्य, कला, पर्व और त्यौहार किस तरह के मनाए जाते हैं उसके बारे में। मध्य प्रदेश में स्वयंसेवी संगठनों की क्या भूमिका रही है, स्वयं सहायता समूह, महिला सशक्तिकरण, मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग सेवाओं को प्रदान की गई गारंटी अधिनियम 2010 तथा मध्य प्रदेश की जननांकी जनसंख्या वृद्धि, परिवार कल्याण कार्यक्रम, लिंग अनुपात, पोषण एवं स्वास्थ्य योजनाएँ जो चालू हैं, इन सबको देखना है। तो ये रहा पूरा आपका मध्य प्रदेश का सिलेबस। इसके लिए तो आपको ज़्यादा नहीं, एक दो बुक लेनी पड़ेंगी, जिसमें आपको मध्य प्रदेश स्पेशल के लिए आपको ये टॉपिक जो है अलग से पढ़ना पड़ेगा नेट के अलावा। उसके अलावा जो है आप ग्रामीण, भारतीय ग्रामीण या भारतीय ग्रामीण सामाजिक व्यवस्था से संबंधित बुक ले सकते हैं, या भारतीय ग्रामीण समाजशास्त्र वाली बुक ले सकते हैं, जिसमें आपको सब मिल जाएगा। तो आज की वीडियो जो है हम यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।